नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहाँ पर आपके लिए लेकर आ गए हैं gk gs के क्वेश्चन जो पिछले 30 साल से बार बार आ रहे हैं और आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ये सभी क्वेश्चन उस एग्जाम में आ सकते हैं। 100% चांसेस हैं इन क्वेश्चनों के आपके एग्जाम में आने के। तो अच्छे से पढ़िए वीडियो को, तैयारी अच्छे से करिए। करते हैं बिना देर के स्टार्ट। हमारे चैनल पर आपको सुपर फास्ट क्वेश्चन कराए जाते हैं, बिना आपका टाइम बर्बाद किए हुए कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन कराए जाती हैं। हमारे चैनल की खासियत है। तो चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो को कर दीजिए अभी से लाइक। पहला क्वेश्चन देखिए, गांधार कला किसके अधीन फली फूली थी? गांधार कला किसके अधीन फली फूली थी, क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कुषाण काल के समय गांधार कला फली फूली थी। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कुषाण वंश के सबसे ज्यादा फेमस राजा यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं आपके कनिष्क थे। Option number A Kanishka right answer है। प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी इनमें से कहां पर थी? तो जो प्राचीन चोल साम्राज्य था उसकी जो राजधानी था वो था आपकी उर्दूर। उर्दूर जो है ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, ये चोल साम्राज्य की राजधानी थी। किस शिला राजादेश में अशोक ने कलिंग युद्ध के हताहतों का उल्लेख किया है और युद्ध त्याग की घोषणा की है? तो कलिंग युद्ध अशोक ने लड़ा था और युद्ध त्याग की घोषणा की है और कलिंग युद्ध के बारे में शिला राजादेश तेरह नंबर का, तेरहवें नंबर की शिलालेख में इसके बारे में जानकारी दी है कलिंग ने। अशोक ने समूचे भारत और सिलोन में बौद्ध धर्म का प्रचार किस प्रकार किया था? अशोक ने पूरे भारत और सिलोन में बौद्ध धर्म का प्रचार धर्म, धर्म महापात्रों को भेजकर किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर भी धर्म महापात्रों को भेजा था अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। मौर्य साम्राज्य में ग्रीस के राजदूत का नाम बताइए क्या था? तो एक ग्रीस का राजदूत आया था मौर्य के दरबार में, उसका नाम था आपका Megasthenes. Option number B Megasthenes जो था ये ग्रीस राजदूत था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति इनमें से कहां पर थी? तो बिंदुसार जब शासन कर रहा था उस समय तक्षशिला में बहुत ज्यादा अशांति थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी तक्षशिला प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सातवाहन का सबसे बड़ा शासक इनमें से कौन था? तो सातवाहनों में सबसे बड़ा शासक जो प्रसिद्ध शासक था, जैसे शक, शक संवत में कनिष्क था, वैसे सात शक शासकों में कनिष्क था, वैसे सातवाहनों में गौतमीपुत्र सातकर्णी बहुत फेमस था। Option number B Gautamiputra Satakarni right answer है। अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? तो अर्थशास्त्र के लेखक थे आपके चाणक्य और ये चंद्रगुप्त मौर्य के समकालिक थे। Option number B Chandragupta Maurya right answer है। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहां पर व्यतीत किए? तो चंद्रगुप्त मौर्य के जो अंतिम दिन थे ये श्रवणबेलगोला में उन्होंने व्यतीत किए थे। Option number D Shravanabelagola right answer हो जाएगा। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें 100% चांसेस हैं आने के। ऐसे ही हमने 10,000 क्वेश्चन निकाल लिए हैं जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, gk gs के क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम में आएंगे। 10,000 क्वेश्चन की pdf बना ली है। क्या बना ली है? pdf। और ये pdf सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। pdf 300 रुपए की है, लेकिन अभी सबके एग्जाम चल रहे हैं इसलिए निन्यानवे रुपए में आपको ये pdf दी जा रही है। सिर्फ निन्यानवे रुपए में सभी को, चाहे आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो चाहे पुराने स्टूडेंट हो, सभी को निन्यानवे रुपए में दस हजार gk gs की pdf व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। जिसको भी वो pdf चाहिए व्हाट्सएप पर क्वेश्चन तैयार कर दें हैं, याद कर दें दस हजार क्वेश्चन, नीचे दिए गए नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको नीचे नंबर दिख रहा होगा, ये नंबर पूरे वीडियो भर शो होगा। जब भी आप वीडियो छोड़ के जाओ इस नंबर पर कॉल कर लेना या व्हाट्सअप कर देना, आपको pdf मिल जाएगी। निन्यानवे रुपये मिल जाएगी, तीन सौ रुपये की pdf। हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं आपके एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन फंसेंगे, तो याद कर लेना। बौद्ध धर्म का संरक्षक कुषाण शासक कौन था? तो बौद्ध धर्म का संरक्षक कुषाण शासक था आपका Kanishka. Option number C, Kanishka जो था ये बौद्ध धर्म का संरक्षक था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शासक कुषाण वंश से संबंधित है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, खटफिसिस प्रथम, ये कुषाण वंश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किस भारतीय शासक ने कलिंग का युद्ध लड़ा था? तो कलिंग का जो युद्ध लड़ा गया था ये सम्राट अशोक के द्वारा लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर डी सम्राट अशोक राइट आंसर है। गांधार कला किन दो कलाओं का संयोजन है? तो गांधार कला हिंदू और यूनानी कला का संयोजन है। ऑप्शन नंबर बी हिंदू और यूनानी कला का संयोजन है गांधार कला। सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो सातवाहन साम्राज्य के जो संस्थापक थे वो थे आपके शमुक। ऑप्शन नंबर बी ये सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक थे। अशोक के शिलालेख पर किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो अशोक के जो शिलालेख हैं उस पर ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। ऑप्शन नंबर ए ब्राह्मी लिपि राइट आंसर है। संगम साहित्य के संरक्षक इनमें से कौन थे? तो जो संगम साहित्य बना था उसके जो संरक्षक थे वो थे Pandya. Option number C Pandya, ये संगम साहित्य के संरक्षक थे। मौर्य साम्राज्य की राजधानी इनमें से कहां पर स्थित थी? तो जो मौर्य साम्राज्य था उसकी राजधानी थी आपकी पाटलिपुत्र में। Option number A Pataliputra right answer हो जाएगा। पाटलिपुत्र का अभी का नाम क्या है बताइए? अभी किस शहर है, कौन सा शहर है जहां पहले पाटलिपुत्र था? कमेंट करके बताइए। निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? तो कनिष्क के बहुत फेमस राजवैद्य थे जिनका नाम था आपका चरक। चरक क्या थे? तो वैद्य थे, बहुत फेमस कनिष्क के शासनकाल के। Option number C Charak right answer है। अशोक किस राजवंश के राजा थे? तो अशोक मौर्य साम्राज्य के राजा थे। अशोक, अशोक कौन थे? तो अशोक मौर्य थे। Option number C Maurya right answer है। भारतीय कला का वह कौन सा स्कूल है जो ग्रीको रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो ग्रीको रोमन बौद्ध आर्ट गांधार कला को कहा जाता है। Option number C, Greco Roman बौद्ध आर्ट गांधार कला शैली को कहा जाता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। संगम युग का तोलकपियम साहित्य ये किस भाषा का सबसे बड़ा कार्य है या काव्य है? तो तोलकपियम ये तमिल भाषा में लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ए तमिल भाषा राइट आंसर हो जाएगा तोलकपियम के लिए। धम्म की शिक्षा देने के लिए अशोक ने किन पदाधिकारियों की नियुक्ति की थी? तो धम्म की शिक्षा देने के लिए अशोक ने धम्म महामत ऑप्शन नंबर डी की नियुक्ति की थी। ऑप्शन नंबर डी धम्म महापात्र या धम्म महामत प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नंद राजवंश का संस्थापक इनमें से कौन था? तो जो नंद राजवंश था उसके संस्थापक आपके थे महापद्मनंद, ऑप्शन नंबर सी, ये नंद राजवंश के संस्थापक थे। भारत सरकार के प्रतीक में निम्नलिखित में से कौन मौर्य वंश ने अपनाया नहीं गया था? तो मौर्य वंश से देखिए हमने लिया है क्या, जो प्रतीक है, प्रतीक चिन्ह है, उसमें आपका चार शेर हैं, घोड़े हैं, सांड है। सत्यमेव जयते ये प्रतीक चिन्ह में नहीं है, ऑप्शन नंबर ए। बाकी सांड, घोड़े और चार शेर ये हमारे प्रतीक चिन्ह में भारत सरकार के द्वारा अपनाए गए प्रतीक चिन्ह में है। निम्नलिखित शासकों में से किसके लिए एका ब्राह्मण प्रयुक्त किया गया है? तो एका ब्राह्मण जो वर्ड है ये गौतमीपुत्र सातकर्णी के लिए प्रयुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर डी गौतमीपुत्र सातकर्णी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। यूनानी राजदूत मेगस्थनीज इनमें से किस शासक के दरबार में था? तो मेगस्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में था। ऑप्शन नंबर बी चंद्रगुप्त प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है? तो अशोक के शिलालेखों से आपके जीवन वृत्त की जानकारी मिलती है, आंतरिक नीति और विदेश नीति, मतलब उपरोक्त सभी जो विकल्प दिए हैं इन सभी की जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है। ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा अग्रमीज या जेंडरमीज किसे कहा गया था? तो ग्रीक यूनानी लेखकों ने अग्रमीज या जेंडरमीज जो कहा है ये धनानंद को कहा है। ऑप्शन नंबर डी धनानंद को अग्रमीज या जेंडरमीज कहा गया है ग्रीक या यूनानी लेखकों के द्वारा। भारतीय नेपोलियन की उपाधि इनमें से किसको दी गई है? तो भारतीय नेपोलियन की जो उपाधि दी गई है ये दी गई है आपकी समुद्रगुप्त को। ऑप्शन नंबर यहां पर भी समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन की उपाधि दी गई है। उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हो गया था वो कौन सा था? तो उत्तर गुप्त युग के समय की बात है और आपका नालंदा विश्वविद्यालय बहुत फेमस हो गया था। नालंदा विश्वविद्यालय ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। पहला ज्ञात गुप्त शासक इनमें से कौन सा था? सबसे पहला ज्ञात गुप्त शासक जो था वो था आपका श्रीगुप्त। ऑप्शन नंबर ए ये सबसे पहला ज्ञात गुप्त शासक की श्रेणी में आते हैं। आयुर्वेद के वैद्य चिकित्सा का भगवान किसे माना जाता है? तो आयुर्वेद के वैद्य और चिकित्सा का भगवान, यहां पर जो ऑप्शन दिए गए उनमें से धनवंतरी को माना जाता है।
ऑप्शन नंबर सी धनवंतरी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। आर्यभट्ट और वराहमिहिर के सुविख्यात नाम किसके युग के साथ संबंधित हैं? तो आर्यभट्ट और वराहमिहिर ये गुप्त वंश के सुविख्यात नाम हैं, ये लोग हैं। आर्यभट्ट को भी जानते होंगे आप और वराहमिहिर का भी नाम सुना होगा, ये गुप्त वंश से संबंधित है दोनों। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके आक्रमण के बाद समाप्त हो गया? तो रोम पर आक्रमण हुआ था हूणों का और उसके बाद रोमन साम्राज्य और भारत के बीच जो व्यापार था वो समाप्त हो गया। हूणों के आक्रमण के बाद रोमन साम्राज्य और भारत का व्यापार समाप्त हो गया। चीनी यात्री फायांग <clears throat> किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो चीनी यात्री जो फायांग आया था ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था। ऑप्शन नंबर सी चंद्रगुप्त द्वितीय के समय फायांग भारत आया था। इलाहाबाद के स्तंभ में किसकी उपलब्धियां उत्कीर्ण हैं? तो जो इलाहाबाद का आपका स्तंभ है उसमें समुद्रगुप्त की उपलब्धियां उत्कीर्ण हैं। ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त प्रश्न के लिए राइट आंसर है। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख इनमें से किसने बनवाया था? तो प्रयागराज या इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख ये हरिषेण ने बनवाया है। Option number A Harisena right answer है। गुप्त शासकों के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? मतलब एक कथन गलत है गुप्त शासकों के बारे में। तो राजपथ वंशागत था और सिंहासन सदा बड़े बेटे को मिलता था, ये गलत है। गुप्त शासकों के द्वारा ऐसा कुछ नहीं था कि बड़े बेटे को ही सिंहासन मिलेगा। ऑप्शन नंबर बी यहां पर गलत दिया गया है गुप्त शासकों के बारे में। गुप्त युग का प्रवर्तक इनमें से किसे माना जाता है? तो गुप्त युग का जो प्रवर्तक माना जाता है श्रीगुप्त को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी श्रीगुप्त को गुप्त युग का प्रवर्तक माना जाता है। कवि कालिदास किसके राजकवि थे? कालिदास का नाम सुना होगा आपने, तो ये प्रसिद्ध चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राजकवि थे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का और क्या नाम है? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को चंद्रगुप्त द्वितीय भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? चंद्रगुप्त द्वितीय। गुप्त शासकों की दरबारी भाषा इनमें से क्या थी? तो जो गुप्त शासक थे ना, उनकी जो दरबारी भाषा थी वो थी संस्कृत। ऑप्शन नंबर यहां पर डी संस्कृत प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाए गुप्त शासकों की दरबारी भाषा। गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? तो गुप्त राजवंश सबसे ज्यादा अपने कला और स्थापत्य के लिए जाना जाता था। ऑप्शन नंबर ए कला स्थापत्य के लिए गुप्त राजवंश बहुत ज्यादा फेमस था। गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह कौन था? तो विक्रमादित्य की पदवी चंद्रगुप्त द्वितीय। मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था चंद्रगुप्त विक्रमादित्य नाम से, तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त द्वितीय दोनों सेम है, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गुप्त शासक, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? तो महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ हम सभी जानते हैं, उनका नाम बहुत प्रसिद्ध Aryabhata ji. Option number C, ये गुप्त शासक के शासनकाल में थे आर्यभट्ट जी।
गुप्त संवत निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो गुप्त संवत चलाया था आपका चंद्रगुप्त प्रथम ने। ऑप्शन नंबर ए, चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त संवत चलाया था। निम्नलिखित में से गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका? तो हूणों को भारत पर आक्रमण करने से स्कंदगुप्त ने रोका। ऑप्शन नंबर सी, स्कंदगुप्त ने हूणों को भारत में आक्रमण करने से रोका। राजा हर्ष ने अपनी राजधानी कहां से कहां स्थानांतरित कर ली? राजा हर्ष की बात हो रही है तो राजा हर्ष ने अपनी राजधानी थानेसर थी पहले उनकी राजधानी, और थानेसर से वो आ गए कहां? कन्नौज। तो ऑप्शन नंबर ए, थानेसर से कन्नौज राजा हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी स्थानांतरित कर ली। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? तो गुप्त काल में सबसे ज्यादा सोने के सिक्के जारी किए गए। ऑप्शन नंबर ए, सोने के सिक्के गुप्त शासनकाल में सबसे ज्यादा जारी किए गए। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे कि निम्नलिखित में किनके सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते थे? तो संगीत के प्रति उनका प्रेम गुप्तों के सिक्के दर्शाते थे। ऑप्शन नंबर सी, गुप्त राजवंश के सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते थे गुप्तों का। आर्यभट्ट और कालिदास किस गुप्त शासक के दरबार में थे? तो आर्यभट्ट और कालिदास ये दोनों चंद्रगुप्त द्वितीय, या जिनको हम क्या बोलते हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, इनके दरबार में थे आर्यभट्ट भी और कालिदास भी। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। बाणभट्ट निम्नलिखित में से किस सम्राट के राजदरबारी थे? तो बाणभट्ट जी जो थे ये हर्षवर्धन के दरबार में थे। ऑप्शन नंबर सी, बाणभट्ट जी ये हर्षवर्धन के दरबार में थे। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो जो नालंदा विश्वविद्यालय था इसकी स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। ऑप्शन नंबर बी, कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। एक महान रोमानी नाटक कादम्बरी, इसके लेखक कौन थे? तो जो कादम्बरी है इसके लेखक थे आपके Banabhatta ji. Option number A, Banabhatta ji Kadambari के लेखक थे। हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया करते थे? तो हर्षवर्धन के द्वारा अपनी धार्मिक सभा ये की जाती थी आपकी प्रयाग में। ऑप्शन नंबर बी, प्रयाग में हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा का आयोजन किया करते थे। हर्ष द्वारा आयोजित कन्नौज सभा किसके सम्मान में की गई थी? तो हर्ष ने कन्नौज सभा स्थापित की थी और ये ह्वेनसांग के सम्मान में की थी। ऑप्शन नंबर सी, ह्वेनसांग के सम्मान में हर्षवर्धन ने कन्नौज सभा का आयोजन किया था। निम्न में से किसकी रचना हर्षवर्धन ने नहीं की? तो हर्षवर्धन ने देखो रत्नावली लिखी है, प्रियदर्शिका और नागानंद। हर्ष चरित्र हर्षवर्धन ने नहीं लिखा, खुद का चरित्र खुद नहीं लिखेंगे तो हर्ष चरित्र हर्षवर्धन ने नहीं लिखा। रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद ये तीनों लिखी हैं हर्षवर्धन ने, हर्ष चरित्र नहीं लिखी है।
निम्नलिखित में से किस अभिलेख या शिलालेख में सती प्रथा का प्राचीनतम संदर्भ मिलता है? तो राइट आंसर हो जाएगा भानुगुप्त का जो एरण शिलालेख है, इसमें सती प्रथा का सबसे प्राचीनतम जो है साक्ष्य मिलता है, संदर्भ मिलता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी राइट आंसर है। हेनसांग किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो हेनसांग आया था आपका हर्षवर्धन के समय। ऑप्शन नंबर सी, हर्षवर्धन के समय हेनसांग भारत आया था। निम्नलिखित में से वह अंतिम बौद्ध राजा कौन था जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था? आखिरी बौद्ध राजा जो संस्कृत का महान विद्वान और लेखक था वो था आपका हर्षवर्धन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। हर्षवर्धन के समय कौन सा चीनी यात्री जो है भारत आया था? तो हर्षवर्धन के समय यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, हेन स्वांग भारत आया था। ऑप्शन नंबर डी, हेन सांग ये हर्षवर्धन के समय ही भारत आया था। राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? तो राजा हर्षवर्धन के समय उनके जो दरबाजी दरबारी कवि थे वो थे बाणभट्ट। ऑप्शन नंबर बी, ये हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। हर्षचरित निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई? तो हर्षचरित उनके दरबारी कवि ने ही लिखी थी, बाणभट्ट ने। हर्षचरित किसने लिखी थी? बाणभट्ट ने। ये क्या थी? तो हर्षवर्धन के बारे में जानकारी है हर्षचरित्र में। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय था इसकी स्थापना धर्मपाल ने की थी। ऑप्शन नंबर डी, धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अजंता और एलोरा की गुफाएं भारत के किस राज्य में स्थित है? तो अजंता और एलोरा की जो गुफाएं हैं ये आपकी महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर है। शून्य के सिद्धांत का प्रतिपादन इनमें से किसके द्वारा किया गया था? तो शून्य का जो सिद्धांत खोजा था, प्रतिपादन किया था आर्यभट्ट ने किया था। ऑप्शन नंबर सी आर्यभट्ट ने शून्य के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। वराहमिहिर कौन थे बताइए? वराहमिहिर इनमें से कौन थे? तो वराहमिहिर एक बहुत ही ज्यादा फेमस खगोलज्ञ थे। ऑप्शन नंबर ए वराहमिहिर एक खगोलज्ञ थे, याद रखिएगा। अलवार संतों का आविर्भाव निम्न में से किस आधुनिक राज्य से हुआ? तो जो अलवार संत हैं उनका आविर्भाव हुआ है तमिलनाडु से। ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु से अलवार संतों का आविर्भाव हुआ है। चीनी यात्री सुंग युन भारत कब आया था? तो चीनी यात्री जो सुंग युन था ये आपका 518 ईस्वी में भारत आया था। ऑप्शन नंबर बी 518 ईस्वी राइट आंसर है। ओदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित था? तो ओदंतपुरी शिक्षा केंद्र था बहुत फेमस और ये आपका बिहार राज्य में था। ऑप्शन नंबर सी बिहार में था ओदंतपुरी। लिच्छवी दोहित्र इनमें से किसे कहा गया है? तो लिच्छवी दोहित्र कहा गया है समुद्रगुप्त को। ऑप्शन नंबर डी समुद्रगुप्त को लिच्छवी दोहित्र के नाम से जाना जाता है। हर्षवर्धन का समकालिक दक्षिण भारतीय शासक कौन था? तो उत्तर भारत में थे आपके हर्षवर्धन और दक्षिण भारत में थे आपके प्रसिद्ध पुलकेशिन द्वितीय। ऑप्शन नंबर बी।
पुलकेशिन द्वितीय ये दक्षिण भारत में थे, उस समय फेमस थे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। गुप्त काल शासन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा सिक्का चांदी में जारी किया गया था? तो चांदी के सिक्के को कहा जाता था रुपयका। ऑप्शन नंबर सी, चांदी के सिक्के को गुप्त काल में रुपयका कहा जाता था, याद रखना। रवि कीर्ति जो एक जैन थे और जिन्होंने ऐहोल प्रशस्ति की रचना की, वो किसके संरक्षण में थे, उनको किसका संरक्षण प्राप्त था? तो रवि कीर्ति ये पुलकेशिन द्वितीय का संरक्षण उनको प्राप्त था, इन्होंने ऐहोल प्रशस्ति की रचना की है। Option number C right answer है। निम्नलिखित में से क्या राष्ट्रकूटों का सर्वाधिक चिरस्थायी योगदान है? तो राष्ट्रकूटों के द्वारा एक बहुत ही भव्य कैलाश मंदिर का निर्माण किया गया है और उनके कन्नड़ के तीन काव्य थे, पंपा, पोन्ना, राना और कैलाश मंदिर। ये राष्ट्रकूटों का सर्वाधिक चिरस्थायी योगदान है। निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है? तो प्रयाग प्रशस्ति के नाम से आपका मेहरौली शिलालेख को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए, मेहरौली शिलालेख को प्रयाग प्रशस्ति के नाम से जाना जाता है। किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई थीं? जो अजंता की गुफाएं निर्मित की गई थी, बनी हुई थी, ये आपकी बनी है गुप्त शासनकाल के दौरान। ऑप्शन नंबर ए, गुप्त काल के दौरान अजंता की गुफाओं का निर्माण हुआ है। द्वितीय पांड्यन साम्राज्य की भूमि माप का उल्लेख किसमें मिलता है? तो भूमि माप का जो उल्लेख मिलता है ये आपका मिलता है थलवईपुरम तांबे की प्लेटों में। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, थलवईपुरम तांबे की प्लेटों में भूमि माप का उल्लेख मिलता है। प्राचीन भारत में प्राचीनतम बौद्ध विश्वविद्यालय का नाम बताओ। तो प्राचीन भारत में सबसे प्राचीनतम जो बौद्ध विश्वविद्यालय था वो था आपका Takshashila. Option number A, Takshashila बौद्ध विश्वविद्यालय प्राचीनतम विश्वविद्यालय है। गुप्त वंश का आखिरी शासक कौन था? तो गुप्त वंश का आखिरी शासक था आपका Vishnugupta. Option number B, Vishnugupta ये गुप्त वंश का आखिरी शासक था। छठी शताब्दी की शुरुआत में भारत की यात्रा पर आने वाला चीनी तीर्थयात्री कौन था? तो भारत की यात्रा पर एक चीनी तीर्थयात्री आया था, उसका नाम था आपका शुन Shung Yung. Option number C, Shung Yung छठवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत आया था। महाराजाधिराज की उपाधि लेने वाला सबसे पहला गुप्त शासक कौन था? सबसे पहले महाराजाधिराज की जो उपाधि मिली थी चंद्रगुप्त को मिली थी। Option number A Chandragupta right answer है। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन की चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्षवर्धन पर विजय किस वर्ष हुई थी? तो पुलकेशिन की हर्षवर्धन पर जो विजय हुई थी वो आपका सन था आपका 618 ईस्वी। ऑप्शन नंबर यहां पर भी 618 ईस्वी राइट आंसर है। आपके लिए एक सरप्राइज क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन है कि हर्षवर्धन की वल्लभी विजय निम्नलिखित में से किस शिलालेख में उसका उल्लेख मिलता है? वल्लभी विजय का उल्लेख किस शिलालेख में मिलता है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं। ऐहोल स्तंभ शिलालेख ऑप्शन नंबर ए, या फिर ऑप्शन नंबर सी नवसारी ताम्रपत्र शिलालेख। हर्षवर्धन की वल्लभी विजय का उल्लेख इन दोनों में से किससे मिलता है? ए और सी में से कोई एक आंसर सही है, कमेंट करके बताइए कौन सा आंसर सही है। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, जिसको पीडीएफ चाहिए दस हजार gk gs की, सिर्फ निन्यानवे रुपए में, तीन सौ रुपए की पीडीएफ अभी निन्यानवे रुपए में मिल रही है। जिसको भी चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना या कॉल कर लेना, व्हाट्सअप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।